हलो दोस्तों अभी हम लोग जगनापूर के मोला नगर में खड़े हैं और यहां पे सुबा पांच बजे की घटना है यहां पे एक सिलेंडर ब्लाष्ट कर गिया है तो चलिए घर वालों से बात करते हैं और क्या हाथसा हुआ उसको थोड़ा जानने की कोशिस करते हैं तो जै कहां पे था यह सिलेंडर इदर अच्छा यहां पे देखिए इदर यहां यह किचन था और यहां पे ही सिलेंडर रखा हुआ था और किसी तरह पांच बजे सुबा पांच बजे सब सोय वेते घर वाले और यह ब्लाष्ट हुआ है ब्लाष्ट होने के कारण ब्लाष्ट होने कि बाद घर में आग लग गई और पडोसियों के मदद से आग को बुताई गई है आप देख सकते हैं किस तरह से पुरा घर जो है जल चुका है कुछ भी नहीं बचा है तो हम लोग परिवार वालों से मिलते हैं यहां पे दो परिवार यहां पे रहते थे तो दोनों के मुख् जुवेदा खातून तो कैसे यहां मतलब कितना बज़े यह हुआ है घटना चार पांच कर बीच में चार पांच कर बीच में तो आप लोग उस्टेम सो रहे थे फिर यह बलाश्ट हुआ है उसके बाद जब आगुका आवास सुने ना इची लाएं उलाएं तो हम बाहर लिख आपना नाम बताइए मुहमद मुस्तफा अच्छा आप क्या देखें यहां पर सुबह में सुबह में हम देखें तो मेरी बदन जलने लगा हां तो हम को नीन टूट गई अच्छा फिर हम लोगों के जगाए गर्मी से आपका नीन खुल गई है ना अच्छा उसके बाद जगाए सब उजहना सुरू कर दिया हम लोग तो आड कोश पाता नहीं था पहले से Forbes ज़ला क्या हुआ तो आग है कारण क्या है कारन तो हम लोग कुछ वे हिने सकते अच्छा अच्छा अप लोग को पता नहीं आप लोग सोई वए थे खानाded कि अच्छा तो सरकार से और अपने घर थोड़ा हो जाया अच्छा जमीन है आपके पस अप सरोकार से चाहते हैं कि सरकार जो है आपको घर दे तो क्या आप ये घर तो अभी तूट गया है आप लोग कहां रह रहे तो अभी तो माई समाजिय कहीं पर आप फुटपात में तो इसको बनाने में है आप अच्छा अच्छा चलिए बहुत बहुत धन्यवाद हम लोग भी कोशिस करते हैं कि किसी तरह जो है आप लोग को जो भी है सहायता हो वो सहायता हो सके और सरकार जो है आप लोग को घर दिलाए धन्यवाद